हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका होस्ट और दोस्त आपके अपने यूट्यूब Weld Tech चैनल पे आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज के वीडियोस में हम welding glossary पर बात करने वाले हैं। मीन्स welding की टर्मिनोलॉजीज होती हैं उस पर बात करेंगे, जिसमें छोटी छोटी डेफिनेशंस इंक्लूड हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं अपने वीडियो पे और शुरू करते हैं अपना स्लाइड शो। फ्रेंड्स, वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं और स्टार्ट करते हैं अपना स्लाइड शो और वीडियो। तो कुछ छोटी छोटी डेफिनेशंस यहाँ हैं, यहाँ पे कुछ हम अगले दो से तीन वीडियोस में इसी टाइप के ग्लोसरीज को समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है एयर एसिटिलीन। एयर एसिटिलीन में लो टेम्परेचर फ्लेम प्रोड्यूस्ड होती है by burning of acetylene with air instead of oxygen. Means air acetylation में एसिटिलीन के बर्निंग से फ्लेम प्रोड्यूस होती है with the help of air. मतलब यहाँ पे ऑक्सीजन की हेल्प से बर्निंग प्रोड्यूस नहीं होती है, एयर की हेल्प से होती है। नेक्स्ट है air air arc cutting. Arc cutting process में मेटल को हीट ऑफ कार्बन आर्क से मेल्ट करके कट किया जाता है। यहाँ पे आप एक फ़ोटो भी अटैच है तो आप देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब नेक्स्ट देखते हैं जो कि है अल्टरनेटिंग करंट एसी, जिसको कि हम लोग नॉर्मल डेली लाइफ में भी देखते हैं। एसी एक इलेक्ट्रिक करंट है जो कि रिकरिंग इंटरवल्स के बाद अपनी डायरेक्शन चेंज करता है या फिर डायरेक्शन रिवर्स करता है, जो प्लस में से माइनस, माइनस से प्लस, ये जब हम लोगों ने पढ़ा हुआ है इसके बारे में भी। चलिए अब देखते हैं एमीटर। एमीटर एक मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है जो कि इलेक्ट्रिक करंट को मेज़र करता है, जिसकी की यूनिट एम्पेयर होती है। मतलब इलेक्ट्रिक करंट की यूनिट एम्पेयर होती है ऐसा यूनिट में। इंडिकेटर मूवमेंट या तो कॉइल के मैग्नेटिक फील्ड या लॉन्गिट्यूडनल एक्सपेंशन की वजह से ऑपरेट होता है। यहाँ पर एक फ़ोटो देख रहे हैं जिसमें एमीटर का फ़ोटो लगाया हुआ है। चलिए फ्रेंड्स, अब नेक्स्ट देखते हैं जो कि है आर्क ब्लो। मैग्नेटिक फोर्सेस की वजह से इलेक्ट्रिक आर्क चेंज होती है, उसे ब्लो आर्क ब्लो कहेंगे। मीन्स जो मैग्नेटिक फोर्सेस की वजह से जो हमारा इलेक्ट्रिक आर्क है वो चेंज होता है, उसको हम इलेक्ट्रिक सॉरी आर्क ब्लो कहेंगे। एटॉमिक हाइड्रोजन welding, ये एक आर्क welding प्रोसेस है जहां फ्यूज़न हीटिंग से ऑपरेट होता है। इसमें आर्क दो metal electrode, two metal electrodes के बीच में जनरेट होती है इन हाइड्रोजन एटमॉस्फेयर, मीन्स हाइड्रोजन के एटमॉस्फेयर में जनरेट होती है। प्रेशर और फिलर में और may not be use, means pressure और फिलर यूज़ किया भी जा सकता है और नहीं भी यूज़ किया जा सकता। यहाँ पे एक फ़ोटो अटैच है, आप देख रहे हैं दो इलेक्ट्रोड है यहाँ पे, जहाँ पे सप्लाई हाइड्रोजन की सप्लाई हो रही है, टंगस्टन के दो इलेक्ट्रोड हैं या 300 वोल्ट की एसी की सप्लाई है। और फिलर वायर, फिलर मेटल और प्रेशर मे और मे नॉट भी अप्लाइड होता है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं जो कि ऑस्टेनाइट है। ये एक मेटल होता है। Austenite non magnetic form of iron होता है। इसका face centred cubic lattice crystal structure होता है। मीन्स इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो face centred lattice crystal structure होता है। जब स्टील को अपर क्रिटिकल टेम्परेचर से अबव हीट किया जाता है और इसमें हाई सॉलिड कार्बन और एलोइंग एलिमेंट सॉल्यूबल किए जाते हैं, तब ऑस्टेनाइट फॉर्म होता है।
चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं, जो कि एक्सिस ऑफ बेल्ट। Welding के लेंथ के थ्रू लाइन को, welding की लेंथ के थ्रू ऑफ लाइन को एक्सिस ऑफ बेल्ट कहते हैं। ये क्रॉस सेक्शन के परपेंडिकुलर होती है at its centre of gravity. आप यहाँ फोटो में देख सकते हैं, यहाँ बेल्ट है, ये welding के लेंथ के अगेंस्ट जो थ्रू आउट जा रही है उसको हम एक्सिस ऑफ बेल्ट कहेंगे। चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट देखते हैं, जो कि है बैकफायर। कटिंग टॉर्च में जब फ्लेम एकदम से बंद होकर शुरू हो जाए उसको बैकफायर कहते हैं। ये जनरली तब होता है जब हमारी गैसेस में कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं या फिर गैस की सप्लाई कम ज़्यादा होती है, जिसमें से आवाज़ भी आती है, कुछ आ, आ, कुछ अनवांटेड आवाज़ भी आती है बैकफायर के टाइम पे। चलिए फ्रेंड्स अब देखते हैं next back pass. Welding deposit में ब्लैक बेल्ट को बैक पास कहते हैं। मीन्स जब welding डिपॉजिट कर welding करते हैं उस टाइम पे अगर ब्लैक आ रहा है तो उसको बैक पास कहेंगे। चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट देखते हैं, जो कि है बैकअप। बैकअप का यूज़ फ्लैश और अपसेट welding में किया जाता है। ये एक लोकेटर होता है जो कि अपसेटिंग के फोर्स को वर्कपीस पर ट्रांसफ़र या ट्रांसमिट करता है। चलिए बैक हैंड welding देखते हैं। बैक हैंड welding एक welding टेक्निक है जिसमें direction of weld towards right side होता है। यहाँ पे आप फोटो में देख रहे हैं, ये डायरेक्शन ऑफ welding है आगे की तरफ जा रहा है, टुवर्ड्स राइट साइड में हम लोग welding परफॉर्म करते जाते हैं यहाँ पे। अब देखते हैं back step. Back step welding करने का का एक सीक्वेंस होता है जिसमें welding weld bead deposition direction of progress के अपोजिट होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जनरल प्रोग्रेशन है, डायरेक्शन ऑफ प्रोग्रेस है और welding इसके अगेंस्ट में कर रहे हैं। जैसे आप फोर थ्री टू वन का डायरेक्शन देख रहे हैं तो जनरल प्रोग्रेस के अगेंस्ट में हम welding परफॉर्म करते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब देखते हैं बैकिंग स्ट्रिप। बैकिंग स्ट्रिप क्या होता है? बैकिंग स्ट्रिप एक एडिशनल मटेरियल होता है जो कि welding पॉइंट के नीचे रखा जाता है, जिससे कि मोल्टन मेटल रूट वेल्ड में ठीक से रिटेन हो और वेल्ड की थर्मल कैपेसिटी को इंक्रीज़ करे। इससे बेस मेटल को एक्सेसिव वार्पिंग से भी प्रिवेंट करते हैं। आपने जनरली देखा होगा कि जब welding ज्योमेट्री में हम कोई ग्रुप बनाया हुआ है तो उसमें डबल ग्रुप या सिंगल ग्रुप बनाया हुआ तो नीचे एक बैक प्लेट रखते हैं जो कि दूसरे मेटल की होती है। जैसे अगर हमारा base metal parent metal MS का है तो जो हमारी बैकिंग स्ट्रिप होगी वो जनरली कॉपर की हो होगी या एल्यूमिनियम की, जिससे कि वो welding से स्टिक ना हो। उससे उससे हमारी welding को स्ट्रेंथ मिलती है और जो हमारा वेल्ड का डिपोजिशन है वो रूट में सही से फिलअप होता है। आप यहाँ प्रोसीजर भी देख सकते हैं। देखिए पहले उसको टैग किया है, परमानेंट बैकिंग स्ट्रिप है, रिमूवल शेप किया है, फिर उस प्लेट को हम वहाँ से निकाल भी सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट देखते हैं जो कि है बैकिंग बेल्ट। बैकिंग बेल्ट क्या होता है? सिंगल ग्रुप में जब रूट रन मारा जाता है ये एश्योर किया जाता है कि complete root penetration use backing backing plate कहते हैं। सिंगल ग्रुप में जब रूट रन मारा जाता है एश्योर कंप्लीट रूट पेनेट्रेशन, उसे हम बैकिंग बेल्ट कहते हैं। मीन्स कंप्लीट रूट पेनेट्रेशन होना चाहिए, उसको हम बैक बेल्ट कहते हैं।
अब back weld single groove geometry में जब बैक साइड्स में बेल्ट डिपॉजिट किया जाता है उसे बैक बेल्ट कहते हैं। मीन जब हमने फ्रंट साइड से तो welding मारा ही है, हम जब जॉब को पलटी करेंगे उसके बॉटम साइड में, उस साइड से अगर welding करते हैं तो उसको हम बैक बेल्ट कहेंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आप जैसे फ़ोटो में भी देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे बैक बेल्ट दिया हुआ है, यहाँ पे नीचे से पहले ऊपर मारा फिर नीचे मारा ये सेकंड में, और पैकिंग बेल्ट में पहले नीचे मारा फिर ऊपर सेकंड रन मारा हुआ है। अब फोटोज़ में क्लियरली अंडरस्टैंड होता है। चलिए बेवल एंगल देखते हैं। बेवल एंगल क्या होता है? प्लेन और welding एज के बीच में जो एंगल क्रिएट होता है उसे बेवल एंगल कहते हैं। देखिए यहाँ पे फ़ोटो में दिख रहा है, ये हमारा ग्रुप ज्योमेट्री है, ये प्लेन है, और जो हमारी welding की एज है इन दोनों के बीच में जो एंगल क्रिएट हो रहा है ये एंगल ऑफ बेवल है, और जो फुल एंगल होता है उसको इंड्यूस्ड एंगल कहते हैं। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं जो कि है बॉन्ड। बेस मेटल और welding मट-, welding मेटल के जंक्शन को बॉन्ड कहेंगे। बॉन्ड जनरली हमारा welding, welding ही होता है, जो कि, अ, बे-, अ, welding के पॉइंट को जो हम जॉइंट करते हैं उसको बॉन्ड कहते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब देखते हैं बॉक्सिंग। बॉक्सिंग क्या होता है? जब प्रिंसिपल प्लेट के ऊपर किसी दूसरी प्लेट को रखकर कंटिन्यूस फ्लैट वेल्ड किया जाता है उसे welding कहलाता है। जैसे कि यहाँ पे नीचे देख रहे हैं welding, ये हमारी प्रिंसिपल प्लेट है, उसके ऊपर दूसरी प्लेट रखी हुई है और यहाँ पे कंटिन्यूस फ्लैट वेल्ड किया हुआ है, इसको बॉक्सिंग कहा जाता है या बॉक्सिंग welding कहेंगे। ब्रिजिंग देखते हैं। ये एक welding डिफेक्ट होता है जो पुअर पेनेट्रेशन की वजह से क्रिएट होता है welding में। बिल्डअप सीक्वेंस, जॉइंट के क्रॉस सेक्शन में जब वेल्ड बीट के मल्टीपल मल्टीपास डिपॉजिट किए जाते हैं उसे बिल्डअप सीक्वेंस कहते हैं। बकलिंग, बेस मटेरियल में हीट की वजह से जो डिस्टॉर्शन आता है उसे बकलिंग कहते हैं। आप फोटो में देख रहे हैं ये welding किया हुआ है, इसने, हीट की वजह से ये एस शेप में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एस शेप में कन्वर्ट हो रही है, इसको बकलिंग कहेंगे या डिस्टॉर्शन कहेंगे। चलिए अब बटर बेल्ट देखते हैं। अब belt cost of one or more string or V wefts laid down on a unbroken surface to obtain desired properties और डायमेंशन। जैसे कि यहाँ पे आप बटरिंग देख रहे हैं, ये हमारी बेल्ट की ज्योमेट्री है। यहाँ पे टू दो से तीन एम का बटरिंग किया है डिजायर्ड प्रॉपर्टीज़ और डायमेंशंस को अचीव करने के लिए। चलिए फ्रेंड्स अब कैपिली, कैपिलरी अट्रैक्शन देखते हैं। एक कैपिलरी फिनोमिना हम लोग डीपी टेस्ट में भी यूज़ करते हैं, जो कि एनडीटी का एक टेस्ट है, जिससे कि हम लोग फ्लॉस को देखते हैं और पोरोसिटी को चेक करते हैं। यहाँ पे कैपिलरी, कैपिलरी अट्रैक्शन देखते हैं। जब मोल्टन फिलर मेटल और बेस मटेरियल में एडेशन होता है टुगेदर विद सरफेस टेंशन और फिलर मेटल, जिससे कि फिलर मटेरियल या मेटल डिस्ट्रीब्यूशन हो और जॉइंट्स प्रॉपरली फिक्स हो जाए। मीन्स फिलर मेटल का ठीक से या प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूशन हो जिससे कि जॉइंट्स प्रॉपरली फिक्स हो जाता है।
चलिए कार्बाइड पेनेट प्रेसिपिटेशन देखते हैं। ये एक कंडीशन है जब ऑस्टेनाइटिक स्टेनलेस स्टील में carbon super saturated solid solution में अकर होता है। यह अनस्टेबल कंडीशन में होता है। एजिटेशन ऑफ स्टील welding के टाइम एक्सेस कार्बन को प्रेसिपिटेट करते हैं। इस अफेक्ट को वेल्ड डिके भी कहा जाता है। आप यहाँ फोटो में देख सकते हैं, ये ब्लैक पोर्शन जो दिख रहा है यही वेल्ड डिके है या कार्बन प्रेसिपिटेशन कहलाता है। चलिए कार्बोराइजिंग फ्लेम देखते हैं। ये ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम है जिसमें एसिटिलीन एक्सेस अमाउंट में होता है। इसे एक्सेस एसिटिलीन या रेड्यूसिंग फ्लेम भी कहा जाता है। कार्बोराइजिंग फ्लेम के लिए हमने एक अलग से वीडियो भी बनाया हुआ है, आप वहां जाके वीडियो पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, चैनल पे वीडियो अवेलेबल है उसका, जिसको कि एच ए जेड के नाम से बनाया हुआ है। चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट देखते हैं chain chain entrainment fillet weld. Entrainment fillet weld T और लैप जॉइंट में किया जाता है, जिसमें वेल्ड इन वन लाइन दूसरी लाइन के अप्रोक्सीमेटली अपोजिट होती है। चलिए कोलेसेंस देखते हैं। The unit और fusing of metals upon heating means heating के टाइम फ्यूज़न, मेटल के फ्यूज़न को कोलेसेंस कहते हैं। चैम्फरिंग ये welding के लिए एज प्रिपरेशन मेथड है जिसे सभी ज्योमेट्री में यूज़ किया जाता है एक्सेप्ट स्क्वायर ग्रुप वेल्ड में। चैम्फरिंग आप यहाँ वीडियो फोटो में देख सकते हैं, जैसे फर्स्ट वाले में है, पहले सेकंड वाला देखते हैं, यहाँ पे बेवल किया है। वहीं सेकंड वाले, फर्स्ट वाले में हम देखेंगे तो बेवल के ऊपर जो थोड़ा सा तिरछा दिख रहा है उसको हम चैम्फरिंग कहेंगे। चैम्फरिंग जनरली शार्प एजेस को रिमूव करने के लिए भी किया जाता है, क्योंकि शार्प एजेस जो होते हैं वो स्ट्रेस कंसंट्रेशन होता है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा स्ट्रेस या प्रेशर जनरेट होता है, तो जिसकी वजह से जॉब फेल ना हो, इस वजह से भी चैम्फरिंग किया जाता है। चलिए फ्रेंड्स कम्यूटरी कम्यूटरी कंट्रोल्ड welding देखते हैं। जब नंबर ऑफ इलेक्ट्रोड्स नंबर मतलब वन एक या एक से ज़्यादा number of electrode simultaneously contact हो वर्क पीस के और पैरेलल welding परफॉर्म करते हैं, मीन्स सारे इलेक्ट्रोड एक साथ welding परफॉर्म करते हैं, उसको कम्यूटरी कंट्रोल welding कहते हैं। इसका फंक्शन इलेक्ट्रिकल कम्यूटिंग डिवाइस से कंट्रोल होता है, मीन्स इलेक्ट्रिकली एक कंट्रोल्ड होता है, ऑटोमेटेड कंट्रोल होता है, जिसमें एक से ज़्यादा इलेक्ट्रोड एक साथ पैरेलली welding परफॉर्म करते हैं। चलिए कंपोजिट इलेक्ट्रोड देखते हैं। कंपोजिट इलेक्ट्रोड एक फिलर मेटल है, इलेक्ट्रोड है जिसे आर्क welding में यूज़ किया जाता है। It consist एक से ज़्यादा मेटल कंपोनेंट मैकेनिकल कंबाइन होते हैं। इसमें एक से ज़्यादा, इस इलेक्ट्रोड में एक से ज़्यादा कंपोनेंट मैकेनिकली कंबाइन किए जाते हैं और ये as a filler metal use किया जाता है आर्क welding में। चलिए कंपोजिट जॉइंट देखते हैं। जब थर्मल और मैकेनिकल प्रोसेस दोनों ही यूज़ किए जाते हैं जॉइंट्स को प्रेफर करने के लिए, प्रिपेयर करने के लिए, उसे कंपोजिट जॉइंट कहेंगे। Concavity, the maximum perpendicular distance from the face of a concave weld to a line joining of weld toes. ये आप फोटोज में देख सकते हैं, यहाँ रूट कॉन्केविटी कॉन्केविटी दिया हुआ है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं कोन। आ, ये कटिंग टॉर्च फ्लेम के टाइम जब ऑरिफाइस के नेक्स्ट जो कोनिकल पार्ट होता है उसे कोन कहते हैं।
कॉर्नर जॉइंट, जब दो मेंबर्स अप्रॉक्सीमेटली एक दूसरे के राइट एंगल पर प्लेस किए जाते हैं उसे कॉर्नर जॉइंट कहते हैं। ये एल शेप में क्रिएट होता है, आप फोटो में देख सकते हैं। पहला एल शेप में क्रिएट हो रहा है, पहले ओपन कॉर्नर और सेकंड क्लोज्ड कॉर्नर है। ये दो टाइप के कॉर्नर जॉइंट होते हैं। चलिए फ्रेंड्स कॉन्वेक्सिटी देखते हैं। वेल्ड टोस और face of convex flat weld के बीच जो मैक्सिमम परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है वो कॉन्वेक्सिटी कहलाता है। यहाँ फोटो में आप देख रहे हैं कॉन्वेक्सिटी दिया हुआ है, कॉन्वेक्सिटी को एच से डिनोट किया जाता है। कंकरेंट हीटिंग, welding के टाइम जब एडिशनल हीट प्रोवाइड की जाती है उसे कंकरेंट हीटिंग कहते हैं। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे इंसुलेशन लगाया हुआ है एडिशनल हीटिंग के लिए, और ये हमारा हीटिंग का अरेंजमेंट भी यहाँ पे लिया हुआ है जिसको इलेक्ट्रिकली कंट्रोल करते हैं, उसे कंकरेंट हीटिंग कहते हैं। चलिए cover glass, welding goggles, hand shield और हेलमेट में जो क्लियर ग्लास यूज़ किया जाता है स्पेटरिंग से प्रोटेक्ट करने के लिए उसे कवर ग्लास कहते हैं। क्रैक, क्रैक welding डिफेक्ट होता है जो कि एक फ्रैक्चर, एक टाइप का फ्रैक्चर होता है जो डिसकंटिन्यूटी होती है welding में। क्रिटिकल टेम्परेचर, जिस टेम्परेचर पर सब्सटेंस वन क्रिस्टलाइन फॉर्म से another form of another crystalline form में ट्रांजिशन होता है उसे क्रिटिकल टेम्परेचर कहलाता है। Current density amperes per square inch of the electrode cross sectional, मतलब इलेक्ट्रोड के क्रॉस सेक्शनल एरिया से पर स्क्वायर इंच में एम्पेयर को करंट डेंसिटी कहेंगे। Cutting tip, a gas torch tip specially adapted for cutting, means cutting के लिए जो टॉर्च टिप का यूज़ किया था उसे कटिंग टिप कहेंगे। Deposited metal, filler metal that has been added during a welding deposition, welding operation. चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ वीडियो को ख़त्म करते हैं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ भी शेयर करें। Thank you friends, thanks.